क्या आपने कभी सोचा है कि net और सेट के एग्जाम में क्या डिफरेंस है? आप किसी और स्टेट के सेट के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, और क्वालिफाई कर लेने के बाद आपको नौकरी कहाँ मिलेगी, नेशनल लेवल पे या फिर एक पर्टिकुलर स्टेट के अंदर? इन सभी सवालों के जवाब मैं इस छोटे से दो मिनट के सेशन में देने वाली हूँ, तो अंत तक बने रहिए मेरे साथ। मेरा नाम है professor aishwarya puri और मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ हमारे इस चैनल ugc net adda247 पे। और बहुत स्टूडेंट्स का ये एक डाउट बना हुआ था कि net और सेट में क्या डिफरेंस है या फिर नौकरी कहाँ मिलती है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, मैम क्या हम एलिजिबल हैं या नहीं। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले net एग्जाम की। net एग्जाम आपको फुल फॉर्म दिख रही है आगे, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। सेट की फुल फॉर्म है स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट। दोनों ही एलिजिबिलिटी टेस्ट हैं, दोनों ही एग्जाम्स आपको एलिजिबल बनाते हैं देश भर में एक असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का, रिसर्च फेलो बनने का। अब हमारे जो रिसेंट, um, जितने भी चेंजेस आए हैं, uh, based on the exam pattern, UGC का जो भी नए नॉर्म्स आए हैं उसके हिसाब से अब आप पीएचडी एडमिशंस के लिए भी net के एग्जाम में अपीयर करेंगे, उस कोर्स से आपको पीएचडी में भी एडमिशन मिलेगा। तो पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए या फिर jrf लेने के लिए या इंडिया भर में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आपको net का एग्जाम देना पड़ता है। सिमिलरली एक स्टेट अपना सेट का एग्जाम कंडक्ट कराती है। तो डिफरेंस कहाँ आ जाता है? डिफरेंस ये आ जाता है कि net की वैलिडिटी ऑल ओवर इंडिया रहती है। यानी मान लीजिए मैं इस वक्त हरियाणा में हूँ, हरियाणा से हूँ, मैं हरियाणा में बैठ के हरियाणा के सेंटर में net का एग्जाम देती हूँ, क्वालिफाई कर लेती हूँ इंग्लिश के सब्जेक्ट में। अब दो सालों बाद मुझे बैंगलोर शिफ्ट होना है, तो बैंगलोर में कर्नाटका में जाके कर्नाटक के गवर्नमेंट कॉलेज में मुझे अपीयर करना है इंटरव्यू में, या फिर मुझे वहाँ के एडेड कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है। तो क्या मेरा net का सर्टिफिकेट वहाँ वैलिड होगा? हाँ बिल्कुल होगा, मैं वहाँ पर भी नौकरी के लिए एलिजिबल हूँ अपने net के सर्टिफिकेट को दिखाकर। दूसरी तरफ मान लीजिए अब मैं कर्नाटका का सेट का एग्जाम देती हूँ। कर्नाटका सेट का एग्जाम सिर्फ स्टेट एलिजिबिलिटी के लिए है, सिर्फ उस उस स्टेट के लिए जिस स्टेट में वो एग्जाम कंडक्ट कराया गया है। तो मैं कर्नाटका का set exam देती हूँ, तो कर्नाटका का सेट क्वालिफाई करके मैं सिर्फ कर्नाटक के गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एप्लीकेबल बनूंगी, एलिजिबल बनूंगी। फिर मैं कर्नाटका का सेट का सर्टिफिकेट लेकर हरियाणा में नहीं जा सकती कि मुझे वहां नौकरी दे दो। तो यहाँ इसकी एलिजिबिलिटी ऑल ओवर इंडिया है, सेट की एलिजिबिलिटी उस पर्टिकुलर स्टेट में है जिस स्टेट का वो सेट हुआ है। फिर दूसरा सवाल यहाँ पर ये बनता है कि अगर आप किसी दूसरी स्टेट के हैं तो क्या आप किसी दूसरी स्टेट का सेट दे सकते हैं? कि मान लीजिए मैं हरियाणा, मैं, अ, गुजरात से हूँ, तो क्या मैं महाराष्ट्र का सेट में अपीयर कर सकती हूँ? हाँ बिल्कुल कर सकती हूँ। एक कैंडिडेट जो स्टेट वन को बिलोंग करता है वो स्टेट टू के सेट को दे सकता है, स्टेट के सेट में अपीयर कर सकता है। बस इतना ध्यान रखिएगा कि आप अगर किसी रिजर्व्ड कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, अगर आप S C, S T, O B C quota आपके पास है, तो वो कोटे का बेनिफिट, उस रिजर्वेशन का बेनिफिट आपको दूसरी स्टेट में नहीं मिलेगा।
यानी अगर मैं हरियाणा में ओबीसी लिस्ट में आ रही हूँ और फिर मैं आंध्र प्रदेश के सेट में अपीयर कर रही हूँ, तो आंध्र प्रदेश में मैं ओबीसी में कैटेगरी में नहीं आऊंगी, वो रिजर्वेशन बेनिफिट्स मुझे वहां नहीं मिलेंगे, वहां पर मैं जनरल कैंडिडेट की तरह ही काउंट की जाऊंगी। बस ये नुकसान आपको होता है दूसरे स्टेट के सेट में अपीयर करके। बाकी सेट दूसरे स्टेट के जरूर देने चाहिए, आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज बढ़ती है, आपकी एलिजिबिलिटी का स्टेटस बढ़ता है। बहुत ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो net के लिए तैयारी करते हैं बट एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते, तो सेट उनके लिए एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है। आज की तारीख में देश भर में पंद्रह ऐसी मेजर स्टेट्स हैं जो सेट के एग्जाम्स कंडक्ट करवाती हैं। तो इररिस्पेक्टिव ऑफ आप उस स्टेट से हैं या नहीं, आप इन स्टेट के सेट के लिए एलिजिबल हैं। पर याद रखिएगा, उसके बाद आप उसी स्टेट में उस सर्टिफिकेट को लेकर जाएंगे नौकरी के लिए, आप उस स्टेट के बाहर उस सर्टिफिकेट के बेसिस पर नौकरी हासिल नहीं कर सकते। अगर देश भर में एलिजिबल बनना है उसके लिए net क्वालिफाई करना पड़ेगा। अगर आपको सेट के बेसिस पर अपने होम स्टेट में नौकरी मिल रही है, well and good, good for you. Future में कभी कोई मूवमेंट, कोई माइग्रेशन नहीं होने वाली है, तो बहुत बढ़िया आपके लिए, आपका पे स्केल में इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर फ्यूचर में माइग्रेशन पॉसिबल है, मूवमेंट पॉसिबल है, या फिर आप आगे jrf या फिर आप आगे पीएचडी में एनरोल करने का सोच रहे हैं देश भर की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज में, इन दैट केस net का सर्टिफिकेट होना आपके लिए ज़्यादा वैल्यूएबल, ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। आई होप ये डाउट आपका आंसर हो गया हो। सेशन अच्छा लगा तो हिट द लाइक बटन, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें इस वीडियो को ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। और ऐसी और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे official YouTube channel UGC NET Adda247 को। Thank you.